भाभी जी से नाराज़ होने का रीज़न पता चल गया। हाँ हाँ कल जो तेईस मिनट की कहानी लेके आई थी मैडम, उसमें सारा सार पता चल गया और अपने इतिहास से किसी के प्रेजेंट को कंपेयर भी कर डाला। क्या है पूरी कहानी, सब कुछ बताएंगे। वैसे ये वाले शब्द आप कभी किसी और के भी मुंह से सुने होंगे, आपको समझ में आ ही गया होगा कि यहाँ पर कौन किसको क्या बोलना चाह रहा है। और हम लोग आए थे नीचे, भैया आते हैं ना दूध देने, उनका दूध लेने आए थे। दस मिनट पहले ही आ गए थे, वरना हमें नीचे आने का कोई शौक़ नहीं है। अपने वाले घर में, अपने खुद के इंडिपेंडेंट घर में रह लेती हूँ, नीचे आने का कोई शौक़ नहीं है। तो हे एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जल कुकड़ी दीदी का कल का जलना था विगत दो तीन दिनों से, वो समझ में आ गया है। और जल कुकड़ी दीदी को कुछ चीज़ें हैं जो पसंद नहीं हैं अपनी भाभी जी की, क्योंकि अब भाभी जी घर पे हैं। जी हाँ, भाभी जी मायके में रक्षाबंधन पूरा करके आ चुकी हैं ससुराल, और हमने एक बार भी नहीं देखा है कि भाभी जी आए के अपनी जो है ननंद को वीडियो में दिखा रही हैं या फिर ननंद ऊपर से आए के भाभी जी के वीडियो में आ रही हैं। क्या वो जो बॉन्ड था उसमें आ चुकी है अड़चन या फिर लग चुकी है हमारी जिज्जी की नज़र। जी हाँ, हमेशा किसी और की नज़र ना लगती है, हमारी जिज्जी की ही लगती। भोली भाली सीधी सादी इंडिपेंडेंट नारी, जो कि ना जाने हमारे कितने दिनों से है बग्गी पे बहुत ही ज़्यादा भारी। असल में बग्गी का दो दिन सुकून से बीतता है और उसके बाद फिर बग्गी बेचारी इनको खुश करने में लग जाती है। इतना ज़्यादा तो भाई वो बड़ी मतलब जो दीदी हैं बड़कन्नी, वो तो यहाँ है ही नहीं है। सासू अम्मा इतना बग्गी उनका टेंशन ना ले पाती होगी जितना इनका, क्योंकि ये कब रिसी आ जाए, कौन से बात पे मुंह इनका बन जाए है ना, चारों तरफ को पता नहीं जी। हम्म कुछ ऐसी ही बातें लेके आई हैं हमारी <laughs> इंडिपेंडेंट जिज्जी हैं। तो भैया आज का जो कार्यक्रम है, इस कार्यक्रम में ना कुछ बातें करना बेहद ज़रूरी है और इनकी बात इनके ही अपोजिट जा रही, कब कहाँ कैसे का एक एक पॉइंट पर डिस्कशन करेंगे। जिज्जी जो तुम्हारा ये जलन का का बोलेंगे और छोर है या फिर जो जलन का लेवल है, ये जो अभी इतना जा रहा है ऐसे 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 करके, ऐसे भी नहीं है, ऐसे है पूरा, है ना। तो इसके ऊपर ना वार्तालाप करना बेहद ज़रूरी है। अपने टाइम से आपने कंपेयर करा। फ़िलहाल पहले बताना चाहेंगे कि दीदी नीचे आई थी दूध दूध लेने, वही दीदी है दर्शकों जो उधर आठ नौ बजे नौ बजे दस बजे के आसपास उठने में भी उसको बहुत समस्या होती थी, अत्याचार कहलाया जाता था। और यहीं जो दूध वाले भैया आ रहे हैं छः वो बजे, तो उससे पहले उठ गए यहाँ पे आई है मिर्ची तोड़ने। वैसे बोली आज हम ज़्यादा मिर्ची तोड़ेंगे क्योंकि हमारे यहाँ मिर्ची को हरी बची नहीं है। <laughs> सारी तोड़ लो, बग्गी के लिए कौन छोड़ना है ना ना।
और दीदी क्या बोल रही थी तुम कि जो है ऐसा है कि जो है वहाँ जो शहर वाले होते हैं उनके बहुत मिस कर मिस करते होंगे, और बाकी के लोग भी जो बाहर फॉरेन कंट्री में रहते हैं वो भी बहुत मिस करते हैं। तो बताएं जी, जो अपना गार्डन वार्डन में रहे हैं वो भले, हाँ लेकिन उसके भी होते हैं, लोग गमलों में सब्जियां उगा लेते हैं, जिनको करना है वो कर लेते हैं। लंदन की बात करें, मेरी दोस्त खुद की दोस्त वहाँ रहती है, सामने थोड़ी जगह है, उसमें पता नहीं उसने क्या क्या लगा रखा, एप्पल तक का पेड़ लगाए रखा है। <laughs> तो जो करने वाले होते हैं ना दीदी, कहीं कर लेते हैं, यो सब ना बोलो, है ना, नौटंकी ड्रामा तुम ही लोग मिस करते होगे, है ना, तुम ही लोग यहाँ जड़ों को ज़्यादा गांव में आके मिस करते हो। जो जड़ों से जुड़े होते हैं वो जड़ें कभी नहीं भूलते और जड़ों में ही रहते हैं। अब यहाँ इन सब की बस जड़ें थोड़ा सा इंडिपेंडेंट मॉडर्न का बने तो भाई एक अपनी बेबी से राखी बंधवा रहा है, गलती के ऊपर गलती के बाद उस गलती को भी सही बता रहा है कि नहीं तो क्या हो गया जी, मैंने बंधवा ली तो परेतिन थी नहीं। अरे परेतिन विदेश थोड़ी चली गई थी, दो सीढ़ियों के ऊपर ही जाना था पग्गे, तो ऊपर चला जाता है, अभी तो भी रिसिया गया परेतिन से। लोगों का यही कहना कि भाई परेतिन ऐसा तो है नहीं जरा ज़्यादा मिर्ची तोड़ने गई रही होगी खेत खलिहानों में, या फिर हो सकता ऊपर सो रही हो तो इंतज़ार कर लेते जगने का, क्योंकि रात में वो बोलती है नहीं, मतलब बोलती ही रहती वीडियो में कि अब हम लोग जा रहे हैं सोने, हम लोग मतलब सीट को हमेशा काउंट करती है, हम लोगों ने वेट किया, अब हम लोग दूध पियेंगे, कोई दूध पिएगा, मैं चाय पीऊँगी। इसमें ये होता है कि मैं और मेरा बेटा, बहन तेरा ही बेटा है, शर्म आती है क्या कि मैं और सिड हैं, सिड अपने बच्चे का नाम लेने में तुझे शर्म आ रही है, मतलब कमाल है भाई साहब, धोती फाड़ के रुमाल है। और उसके बाद दर्शकों, आज तो भैया हम पगलाते पगलाते बचे, हो सकता आप में से किसी को दौरा वौरा पड़ गया हो तो उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। अब पूछो क्यों, क्योंकि भाई लगातार बार बार वो आंटी जी, ताई जी थी या चाची जी, कद्दू का दे गई। फिर भैया जो कद्दू प्रवचन शुरू हुआ है ना, हमरे सबके कानन से खून निकल गया। मैंने ऐसे काटा कद्दू, मैंने ऐसे बनाया कद्दू। कुछ लोग चीनी डालते हैं कद्दू में, कुछ लोग कद्दू को ऐसे ही खाते हैं, कुछ लोग छिलके वाला खाते हैं, कुछ लोग बिना छिलके वाला खाते हैं। हमें तो तुम पूरा महीने कद्दू लौकी खिला दो, हम खाते ही रहेंगे कद्दू। कद्दू को मीठा भी बना सकते हैं, कद्दू को टकला करके भी बना सकते हैं, कद्दू मम्मी भी खाती हैं, कद्दू नोना जिज्जा भी खाते हैं, कद्दू झूठ की दीवानी भी खाती हैं। मतलब कद्दू कद्दू कद्दू। इस पूरे वीडियो में दीदी ने कद्दू का जो चालीसा बनाया है, कद्दू के लिए जो प्रवचन किया है, मान के चलिए दर्शकों कम से कम तीन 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 चार मिनट के आसपास ना वो जो कद्दू पुरान चला है, कसम से भाई साहब कद्दू बनाते हुए देखिए जूम करके मैं दिखाती हूँ कद्दू किसका किस प्रकार का कलर हो गया है कद्दू का। हम्म इतना कद्दू कद्दू कि मेरा मन कर रहा था कि दीदी अगर एक आध मिनट और तुमने कद्दू करा तो कसम से मैं भाग जाऊंगी छोड़ छाड़ के, आज रिएक्शन ना ही दूंगी। कहा इसके भाई साहब एक चीज़ की हद होती है, मतलब अभी भी मैं अगर देख रही हूँ तो जो कद्दू शुरू हुआ था ना भाई साहब, कद्दू पे रुकने का नाम नहीं ली, मसाला भुनने से शुरू कर रही हैं, उसको पकाते पकाते बातों से भी खूब पकाई हैं, गैस से तो पकवे करा है। वही के बाद फिर जब बैठी हैं तब जाके असली प्रवचन शुरू हुआ। वैसे खेतों में भी बहुत बातें हुई थी, बहुत सारी बातें इधर उधर की बातें, है ना। वो तो उनका डेली होता है कि पहले एक बेस बनाना है ना, और उसके बाद जब दस दस पंद्रह मिनट हो जाए तो रियल चीज़ पे आना। फ़िलहाल जो इनका टाइटल था वो था, मुझे ये सब सुनाने से पहले सच सुन लो, मेरा घर है ये, मेरा घर। ओ my God. तो जी हाँ, दीदी ने फिर से टारगेट किया है किन को, सब्सक्राइबर्स को, मतलब जिनकी वजह से ये लाइफस्टाइल अफोर्ड कर रही और जिनकी वजह से आपने ये मेरा घर है, हाँ मेरा घर, ये जो तुम बोल रही हो दीदी, ये इसलिए बोल पा रही हो क्योंकि तुमने इन्हीं सब्सक्राइबर्स की वजह से ये अपना डंडेला खड़ा किया। अगर तुम वाटी पर ना होती, हम्म, कोई दस पंद्रह हज़ार की नौकरी करके यू सब बनाए पाती, इम्पॉसिबल। तो थोड़ा सा सब्सक्राइबर्स की वैल्यू किया करो। मैं नहीं कहती हूँ कि सब्सक्राइबर्स की सारी बातों को तुम्हें मानना ही है, हम्म, बिल्कुल नहीं। आपकी मर्जी है, जो मान सकते मानिए, नहीं मान सकते ना मानिए। लेकिन हमेशा ना जो बोलती हूँ ना तुम सबसे ज़्यादा ग्रेटिट्यूड ये वो फलान धमाक, तो भाई बाकियों का तो मुझे समझ नहीं आता है, आपका पहले मैं समझ लेती हूँ। आज ज़रूरी है आपके अंदर ग्रेटिट्यूड है का, मतलब सब्सक्राइबर्स के प्रति। आज आप जो भी हैं, जो आप लोग गुणगान गाया करते हो अपनी बड़की बहनिया का, ठीक है मान लेते हैं कि वाटी तुम लोगों को नहीं पता था उसकी वजह से जाने, तो हमेशा ये बोलो ना कि भाई वाईटी में अगर हम जाने पहचाने एडिटिंग करना सीखे तो अपनी बहन की वजह से सीखे, लेकिन बाकी की चीज़ें बाकी की चीज़ें अगर हम इस लेवल तक पढ़ पाए, किसी ने रास्ता बताया तो ठीक है, रास्ता बताने वाला भी ठीक होता है, हमेशा राह दिखाने वाला, लेकिन उस राह पे चलना, एक अच्छे मुकाम तक पहुंच जाना, ये आपको खुद करना होता है और जो साथ में सपोर्ट कर रहा होता है उसका योगदान होता है। रास्ता दिखाने वाले का तो उसे रास्ता दिखा लिया, फिर अपने काम में बिजी।
तो यहाँ पर आपके साथ सपोर्ट में कौन था? सब्सक्राइबर्स, जो कि न जाने कितने आए और चले गए सिर्फ आपकी घटिया हरकतों की वजह से, झूठ की वजह से, ईगो की वजह से, नित नए फरेब गढ़ने की वजह से। और अब तुम तीनों भाई बहन बस एक ही चीज़ पे अड़े हो। काहे की चीज़ के ऊपर अड़े हो कि नहीं जी हम तो जैसे होगा वैसे सब्सक्राइबर्स को तौलेंगे, हम सब्सक्राइबर को गरियाएंगे। मतलब सब्सक्राइबर्स की बातें नहीं अच्छी लगती, हमको भी तमाम टरू वालों की बातें नहीं अच्छी लगती। टरू वालों को हम डिलीट और ब्लॉक तभी करते हैं जब वो गाली चरम सीमा पड़े जाते हैं। अदरवाइज़ मुझे कुछ ऐसी ऐसी बातें बोल के जाते हैं जो मैं नहीं डिलीट करती। मैं कहती हूँ चलो ठीक है, ये भी सब्सक्राइबर्स हैं, अंधे भक्त हैं तो क्या हुआ, आंखों पे पट्टी बंधी है तो क्या हुआ, पर किसी के तो सब्सक्राइबर्स हैं ना ये। हम्म? तो मैंने कहा कि चलो कोई बात नहीं, चलो कर लेते हैं, अब हम लोग भी इस पे थोड़ा सा प्रकाश डाल लेते हैं, कोई बात नहीं, जाने दो, इनको अपनी मर्जी की सोच है और ये थोड़ा सा किसी के जाल में फंसे हुए हैं, कोई बात नहीं, इनकी सोच है। हम्म, लेकिन देखने आते वो भी सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन ये हमारी दीदी को समझ में नहीं आ रहा है। और यहाँ पर जो दीदी के टारगेट पे, जो रडार पे है, वो कोई और नहीं है। <coughs> आपको पता है कौन है वो? वो है बग्गी। पूछो किस प्रकार से बग्गी है, पूरी बात बताएंगे आपको जी। तो दीदी की जो ये ये वाली अपनी वाली सोच है जो किसी के ऊपर थोपने की कोशिश बड़कन्नी भी कर चुकी हैं, अब सेम शब्द लेके छुटकन्नी आई हैं कि स्टार्टिंग में आपको यूट्यूब से का होता है, लोग प्यार करते हैं, खोपड़े अब चढ़ाते हैं, फिर भाई उनके माइंड में नेगेटिविटी आती है और आपको भला भला बुरा बुरा सब कुछ करने लगते हैं। तो मैं आपको बता दूं, यूट्यूब पे ऑडियंस दोनों तरह की होती है, लेकिन पूरी ऑडियंस का बदल जाना इम्पॉसिबल है, हुँ? और 95% बदल जाना भी इम्पॉसिबल है। अगर इस प्रकार की ऑडियंस बदलती है अपना रुख, तो इसके लिए आप जिम्मेदार होते हैं, आप भले माने या ना माने, क्योंकि आप लोग तो हमेशा यही मानते हैं कि आप जैसा सीधा साधा सरल व्यक्तित्व का स्वामी या स्वामिनी कोई और नहीं है, आप ही लोग हैं। हमेशा बस ऑडियंस गलत आपको समझ रही है। आपने एक बात बहुत अच्छी कही कि अगर आप पब्लिक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कोई भी हो, चाहे आप सोशल मीडिया पे हैं, ये बहुत सारे सोशल मीडिया, Instagram हो गया, स्नैपचैट हो गया, फेसबुक हो गया, और आपका ये हो गया, यूट्यूब हो गया, इन सारे प्लेटफॉर्म पे आपको हर तरह के कमेंट मिलेंगे, लेकिन पूरी ऑडियंस नहीं बदल जाती। अगर पूरी ऑडियंस बदल रही है तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल आप हैं। हम्म? लखनऊ ब्लॉग जानते हैं, काफ़ी दिनों से आ रहा है, कितना भर भर के प्यार मिलता है, कितना लोग अप्रिशिएट करते हैं। वैसा नहीं कि उनको भी कुछ नापसंद करने वाले लोग नहीं हैं, कुछ, तो कुछ पहले भी थे, कुछ आज भी हैं। हम्म, कुछ समझ रही हैं, पूरे नहीं। अगर पूरे बदल रहे हैं दैट मीन्स कि तुम्हारे अंदर कोई कमी है, उस पर काम कर लो अगर करना है, बाकी आपकी मर्जी। और दीदी कह रही थी कि ऑडियंस के हिसाब से अगर तुम चलोगे तो अपनी ज़िंदगी ख़राब कर लोगे। इस चक्कर में पहले मैंने बहुत सारी चीज़ें करी हैं ऑडियंस के हिसाब से और मैंने अपनी ज़िंदगानी को कर लिया है ख़राब, है ना। और मैंने अब सीख ले ली है, ऑडियंस की सुनती ज़रूर हूँ, पर हाँ मोस्टली काफ़ी दिनों से मुझे कोई ऐसे कमेंट करता, कोई वैसे करता है तो मैं उसको डिलीट करती रहती हूँ। हालांकि अब मैं कम यहाँ पर जो है अपलोड करती हूँ, पर जितना भी करती हूँ कभी कभार भले का छूट छाट जाए, अदरवाइज़ मैं नहीं रखती, ऐसे कमेंट्स डिलीट कर देती हूँ। अच्छा जी, तो अब काम काज छोड़ के लोग सिर्फ कमेंट डिलीट करते रहे। यहाँ पर बग्गी को टारगेट किया जा रहा है कि दीदी के रिगार्डिंग जो कमेंट्स आते हैं उनको अगर आप रख रहे हो दैट मीन्स कि आप हाँ दीदी को ये सुनवाना चाहते हो, डिलीट नहीं करते हो। तो दीदी हमने आपके ही वीडियो में देखा था, और मान लो एक बार इग्नोर हो जाएगा, दो दिन वो कमेंट अभी भी पड़ा होगा कि बहुत चालबाजिन है, जब से आई है तुम्हारे घर में, पहले वाली वीडियोस नहीं बनते हैं, बहुत शातिर है, पर इतने बच के रहना भाभी से हैं। और काका जब देखो तब घूमने चली जाती है, फिर से अभी घूमने चली जाएगी, मायके में बढ़िया घूमती घामती रहती, इधर आके बीमार पड़ जाती। कितना कुछ टारगेट किया था आपके टरो वालों ने, आपके टरो वालों ने, आपके सब्सक्राइबर्स ने। हुँ? खुद वीडियो स्टार्ट करती हैं। थैंक यू सो मच जो आपने कल मुझे बोला था कि आप तैयार हो जाया करो, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। पर मैं क्या करूँ, बहुत सोचती हूँ, पर मैं सोचती हूँ जैसे मैं काम कर लेती हूँ फिर बताती रहती हूँ, तो मैं सोचती हूँ कि काम करते करते दिखाऊँ भी, पर हाँ मैं ध्यान रखूँगी, मैं तैयार होके करूँगी। खुद बोल रही है कि आपके हिसाब से मैं करूँगी, दूसरे को क्या बोल रही, ऑडियंस के हिसाब से करने से सिर्फ और सिर्फ घर में लड़ाइयाँ होती हैं। हैं दीदी, अपने लिए कोई एडवाइस कर रहा है तो मैं करूँगी, दूसरे को अगर कोई एडवाइस कर रहा है तो अगर वो फॉलो कर रही है तो भाई लड़ाइयाँ होती हैं। देख लो तुम्हारे ही वीडियो में स्टार्टिंग में तुमने दोनों चीज़ों को एक स्टार्टिंग में और एक लास्ट में क्लियर कर दिया है। हुँ? तो यहाँ पर जो तुम ज्ञान की बातें देने आई हो कि अभी तुझे भी लोग सर पे बिठा रहे हैं, फिर कुछ दिन बाद तुझे भी ना मेरे और बड़े जो बड़ी दीदी है उसकी तरह लताड़ेंगे, यही बोलना चाहती हो ना बग्गी से? तो बग्गी को पता है, बेहद अच्छे ढंग से पता है कि उसको लताड़ना कब मिलेगी, लोग उसको कब इस प्रकार की चीज़ों के लिए तौलेंगे, आ उसको बहुत अच्छे से पता है। जब वो आप सबके पग चिन्हों पे चलती है, जब वो खुद जो है जो उस हिसाब से रहती है, लोग उसको अप्रिशिएट ही करते हैं, खास करके बग्गी की फैमिली को, कि वाह बग्गी तुम किस फैमिली से हो, वाह बग्गी तुम्हारा सब कुछ बहुत अच्छा है, तुम्हें बहुत अच्छे संस्कार मिले हैं। ये चीज़ आपको मिर्ची दिलाती है, लगाती है खेतों वाली मिर्ची, हम्म बोलिए, या फिर लाल मिर्ची पाउडर। तो ये सब ना दर्शकों सिर्फ और सिर्फ बग्गी को सुनाने के लिए किया जा रहा है कि मैं कमेंट्स डिलीट कर देती हूँ। वो तो हम लोग जान रहे हैं कि आप विगत दिनों में क्या कर रही हैं।
पंद्रह हज़ार के आसपास लोग देख चुके हैं, कमेंट्स मात्र सिक्सटी सिक्स। और ऐसा नहीं कि इन्होंने बग्गी के रिगार्डिंग कमेंट्स डिलीट करे हैं। <laughs> आप लोग सोचिए सोचिए सोचिए, थोड़ा दिमाग दौड़ाइए। इनके रिगार्डिंग भर भर के प्यार दिया है लोगों ने, इनका जो डुअल स्टैंडर्ड है इसी के ऊपर। तो दीदी ने हमारे वो सारे कमेंट्स डिलीट कर दिए हैं। जो इनको अच्छा अच्छा बोला है, जो इनके स्पून हैं, जो मक्खनबाजी करे हैं, जो इनके भक्त लोग हैं, उनको इन्होंने बहुत प्यार मोहब्बत से बढ़िया सा हार्ट दिया है है ना। तो इसी प्रकार की चीज़ें लोग तमाम बोल रहे हैं कि कुछ समय के लिए ऑफ ले लो और कुछ बढ़िया तुम आराम से जो है घूमने घामने चली जाओ, ऐसे लोगों से थोड़ा दूर रह लो। हुँ? और जो आप बोल रहे थे कि जो अपनी ज़िंदगी में चीज़ें चल रही हैं दुनिया के हिसाब से चाहती है, तुम दुनिया के हिसाब से क्यों चलो, अपने बेटे का ध्यान दो, आपके घर है, किसी का के घर में बने में नहीं रह रहे हो, फैमिली ने दिया है, बना के आपकी फैमिली ने दिया है। और अच्छा, ओ माय गॉड, फैमिली ने तो कब का दिया है वो पता है। तुम बहुत अच्छी लड़की हो, हमेशा अपनी फैमिली के साथ खुश रहो। तुम दोनों बहनें इतनी सैड और आय हाय, आगे जो शब्द लिखा पढ़ दूंगी ना तो हमारी जिज्जी एकदम पगला जाएगी। हालांकि दीदी ने सिर्फ वहाँ इमोजी दे दिया है। दोनों बहनों ने कसम खा रखी है कि भाई साहब जो ऐसे मुँह सड़ाए सड़ाए बनाएंगी, क्योंकि उधर भाई अगर वो खुश रह जाती है बग्गी तो भाई इनके सबके दुख तकलीफ की सीमा शुरू हो जाती है। प्लीज़ सिड कैसे है, आप कैसे हो, अच्छे रहते हो बताओ, thank you, we are good. हाँ ऐसे ही तो बताएंगे, इसमें दिखाएंगी तो भाई कहीं पतिदेव देख लेंगे तो भाई साहब वो समस्या बढ़ जाएगी। तो सिर्फ और सिर्फ ना इन्होंने अपने सिर्फ अच्छे वाले कमेंट्स को रखा है, बाकी कमेंट्स को इन्होंने डिलीट कर दिया, tata bye bye good bye कर दिया है। अब आते हैं इनका जो मेन पॉइंट इन्होंने बोला। एक टाइम था जो मेरे ऊपर इम्पैक्ट पड़ता था इन सारी चीज़ों का, पर अब मैं उन सारी चीज़ों से बाहर निकल के आ गई हूँ। मुझे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कमेंट क्या कर रहे हो। अच्छे कमेंट्स करोगे तो मैं उनको इम्प्लीमेंट भी कर सकती हूँ, लेकिन बुरे कमेंट्स मैं इग्नोर करूँगी, डिलीट करूँगी, ब्लॉक करूँगी। और ये डिसाइड कौन करेगा कि अच्छे कमेंट्स हैं बुरे कमेंट्स हैं? दीदी करेगी अपनी स्केल पे, हैं। क्यों? क्योंकि जो इनके चाटुकारिता वाले कमेंट्स होंगे वो अच्छे हैं, जो इनकी सच्चाई बखान करने वाले होंगे वो बुरे हैं ऑफ कोर्स, है ना। तो ये है इनका मापदंड। हम्म दीदी यू सिर्फ और सिर्फ अपनी भाभी को तुम सुना रही हो जो इस प्रकार से यहाँ पर तुमने आलोचना की।
फिर से वही टाइम करो ना कि काफ़ी बिज़ी रहती हूँ, अगर मैं दिखाती हूँ तो जो करती हूँ फिर उसमें डबल टाइम लगेगा, है ना। हाँ हाँ, जो दिखाने वाला था वो तो तुमने दिखा ही दिया है ना, जो बोलने वाला था वो तो तुमने बोल दिया। अब बेचारी फिर से सोचेगी समझेगी। मैं तो कह रही हूँ जैसे करना वैसे कर, पर तू भी इम्प्लीमेंट ना कर, तू इंडिपेंडेंट है, तू अपने हिसाब से रह ले, तू अपने हिसाब से कर ले, बाकी तेरी मर्जी। कठपुतली जितने दिन में बनना है बनती रहे, होने से कुछ नहीं रहा। इनको छोटी छोटी बातें ऐसी ही बुरी लगनी है, कभी बदलने वाले नहीं है। तो बाकी देख ले भाई बग्गी, क्या करना तुझे क्या नहीं करना है। लेकिन ये जो इतना बड़ा लेक्चर आया था इसी के रिगार्डिंग आया था कि जो तुम इनके हिसाब से उनके हिसाब से जो चल रही हो वो बिल्कुल अलग बात है। तुमको चने के झाड़ पे चढ़ाया जा रहा है, हमको भी ऐसे कराया गया था, हमारी बड़की को भी कराया गया था, तुम भी कर रही हो तो तुम गलत, तुम हमारे कहने अनुसार करो तो सही है, हैं चालाक जिज्जी।